नमस्कार दोस्तों, मैं अमन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। दोस्तों देखिए, vikas lifecare की हम बात कर रहे हैं और vikas lifecare का क्यू फोर का जो रिजल्ट है उसकी ना तो अभी तक कोई भी डेट अनाउंस की है कंपनी ने, ना ही इसका अभी कोई टाइम पता लग रहा है कि कब तक ये रिजल्ट आने वाला है। तो ये रिजल्ट ना आने के पीछे बहुत बड़ा कारण है और शेयर में भी कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो शायद से अब नॉर्मल दिखाई दे रही हैं। तो क्या कुछ करना चाहिए और किस तरीके से हमें इन चीज़ों को लेना चाहिए और क्या हम इन चीज़ों से समझ सकते हैं, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए दोस्तों। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए। और दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं vikas lifecare में आज शेयर ओपन ही सीधे आपको अपर सर्किट में दिखाई दे रहा है। वहीं अगर पिछले पाँच दिनों का चार्ट देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग दिखाई देगी, वो है यहाँ पर आप यहाँ अगर डेट देखेंगे तो इस डेट पे आपके लिए डेट दिखाई दे रही है बीस मई। तो बीस मई के लिए जो शेयर ओपन है यहाँ पर और आपके लिए इसी प्राइस पे तीन रुपये पंद्रह पैसे पे। लेकिन अगर बात करें इससे पहले जो प्रीवियस क्लोज था इसका कितना था, तीन रुपये पैंतालीस पैसा, और शेयर ओपन हुआ उसके बाद सीधा अपर सर्किट में तीन रुपये पंद्रह पैसे पे। तो ये किस तरह का क्या गेम है जहां पर आपको तीस पैसे की गिरावट होने के बावजूद भी अपर सर्किट ही दिखाई दे रहा है। तो क्या कुछ इसमें देखने को मिल रहा है और जो अभी देखें इनका क्यू फोर का रिजल्ट के पीछे क्या कारण है जो नहीं आ रहा है, उसके पीछे मेन कारण है कि क्यू फोर का इनका जो रिजल्ट है वो अच्छा नहीं आने वाला है। बहुत अच्छा ये क्यू फोर का रिजल्ट नहीं आने वाला है, क्योंकि इन्हें पता है अगर ये क्यू फोर का रिजल्ट अभी अनाउंस करते हैं तो इन्होंने जो अपना rights issue R E launch किया है इसको सब्सक्राइब नहीं करेंगे इन्वेस्टर्स, और इसी वजह से ये आर ई की वजह से अपना क्यू फोर का रिजल्ट है अभी तक उसकी डेट भी अनाउंस नहीं कर रहे हैं। तो आप में से कितने लोग आर ई में अप्लाई करने वाले हैं और क्या कैसे करते हैं, ये आप अपने इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा इसमें अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप अपने ब्रोकर से भी इसके बारे में डिटेल पूछ सकते हैं, उसके थ्रू भी अप्लाई करवा सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या लगता है आपके पास कितने इसके शेयर हैं और कब आप चाहेंगे कि किस प्राइस में आपके लिए ये बेहतर है और किस टाइम तक आप इसको होल्ड करना चाहते हैं? क्योंकि कंपनी की अगर वैसे बात करें तो हाँ बिल्कुल लॉन्ग टर्म में अगर हम होल्ड करके चलते हैं तो हो सकता है हमारे लिए बहुत ही शानदार ये मल्टीबैगर शेयर बनता हुआ दिखाई दे, जिस तरह से टाइटन में हमें रिटर्न मिले, लेकिन सालों इंतजार किया। लेकिन कंपनी कुछ चालाकियों के साथ अगर ये काम करेगी तो फिर इस पे इन्वेस्टर्स का विश्वास नहीं होगा। तो यहाँ पर मेन चीज़ जो चालाकियाँ दिख रही हैं, जिस तरीके से कंपनी इसको मैनेज कर रही है, वो चीज़ सही नहीं है। यहाँ पर अगर कंपनी अपने सब चीज़ों को जिस तरह से निर्णय फास्ट ले रहे हैं, ठीक उसी तरीके से हर चीज़ इन्वेस्टर्स के सामने भी साफ-साफ रखते हैं, तो ज़रूर ये कंपनी आपको मल्टीबैगर रिटर्न निकाल के देगी। लेकिन दोस्तों एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगा, ये पेनी शेयर है तो इसमें आप अपना उतना पैसा ही इन्वेस्ट करके रखिए जितना आप को अगर उसमें 20, 30, 50% का भी लॉस हो जाए तो आप पे कोई इतना बड़ा फ़र्क ना पड़े। लेकिन अगर आप इसमें बहुत ही बड़ी क्वांटिटी में या फिर बहुत ज़्यादा पैसा इसमें लगा के बैठे हैं तो आप वहाँ पर थोड़ा सा देखिए, बहुत बड़ा लालच, अगर लालच है आपके मन में बहुत ज़्यादा, तब आप वहाँ पे नुकसान भी बहुत उठा सकते हैं। कभी-कभी देखते हैं जैसे कि लोग जुआ खेलते हैं तो जुए में कभी वो 10 में से 2 बार बड़ी-बड़ी रकम जीत लेते हैं, पर थोड़ी-थोड़ी रकम करके भी अपनी सारी रकम गवा देते हैं। तो ठीक उसी तरीके से इसमें जुआ मत खेलिए, इन्वेस्ट करना है। पेनी शेयर्स इन्वेस्टिंग के लिए बुरे नहीं होते हैं, क्योंकि अगर कंपनी फ्यूचर में अच्छा करती है तो वहाँ पर बहुत ही शानदार रिटर्न देखने को मिल जाते हैं। और वही चीज़ आपको यहाँ पर लेकर के चलनी चाहिए। आप अपने पोर्टफोलियो का 5% से ज़्यादा पैसा पेनी शेयर में ना लगाएं और अपने पोर्टफोलियो में इतने पेनी शेयर्स की भरमार ना रखें कि या फिर सिर्फ लॉस ही लॉस हो या फिर सिर्फ प्रॉफिट ही प्रॉफिट। आप अपना पोर्टफोलियो इस तरह से रखें, अच्छे शेयर्स के साथ में 2 से 1 3 पेनी शेयर्स रख सकते हैं जो कि आपके लिए फ्यूचर में अच्छा रिजल्ट निकाल करके दे दें। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, क्या आपको सही लगता है कि इनका जो क्यू फोर का रिजल्ट है वो किस तरह का आने वाला है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।